शोभा यात्रा पर VHP अध्यक्ष आलोक कुमार ने कहा कि हम अपने संकल्प से पीछे नहीं हटेंगे, हम शोभा यात्रा निकालेंगे। आलोक कुमार ने बयान दिया, यात्रा में बाधा ना डाली जाए। तो देखिए, यात्रा को लेकर, निकालने को लेकर यहां पर अभी भी लगातार विवाद हो रहा है। हालांकि आपको बता दें, प्रशासन ने नहीं अनुमति दी है यात्रा निकालने के लिए, लेकिन कई VHP कार्यकर्ता पहुंचे और वहां पर ये कहा गया है कि एक कड़ी सुरक्षा के बीच जलाभिषेक हो रहा है। आज सावन का आखिरी सोमवार है।
मुझे आश्चर्य है कि तीर्थ यात्रा को रोकने के लिए सरकार को इतने इंतजाम क्यों करने पड़ रहे हैं। केवल Nuh में नहीं, हरियाणा के बाकी शहरों में भी जहां जलाभिषेक मंदिरों में होना है, इतनी बड़ी संख्या में पुलिस की तैनाती हो रही है। इससे आधी भी अगर उस दिन होती जिस दिन यात्रा थी तो हिंसा नहीं होती। हमने यात्रा की संख्या कम की है, कम संख्या में निश्चित लोग इस यात्रा के लिए जा रहे हैं। हम आशा करेंगे कि सरकार इसमें बाधा नहीं बनेगी।
तो तनावपूर्ण हालात बने हुए हैं बाजारों में, तमाम दुकानें बंद हैं, पूरे इलाके में हाई अलर्ट है, चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल तैनात। 29 अगस्त तक इंटरनेट सेवा बंद किया गया है।
विश्व हिंदू परिषद के द्वारा आज Nuh में यात्रा निकाली।